तो किसान भाइयों, मैं आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक ही खेत में आप गेहूँ की सीजन में तीन फसलें कैसे उगा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। हमारा एक ही खेत है और हमने इसमें तीन फसलें कर रखी हैं। तो आप देखना चाहेंगे कि तीन फसलें हम कैसे कर सकते हैं। तीन फसलों को करने का तरीका भी हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबा दें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले। तो चलिए किसान भाइयों, हमारी पहली फसल है गेहूं की। जब हम गेहूं को अपने खेत में कुड़ी के माध्यम से हमें अपने खेत में बोना है, जैसे कि आप देख सकते हैं जो हमारा खेत है, फार्म है, इसमें हमने कुड़ी के माध्यम से अपने गेहूँ को बोया है। आपको हम दिखाते हैं कि हमारे गेहूं की नालियों के बीच में कितनी जगह शेष रह गई है, जिससे कि हम उसमें अगली फसल को लगा दें। तो आप तो आप देख सकते हैं एक कुड़ी जो हमारी इस तरफ है और दूसरी कुड़ी जो है हमारी इस तरफ है। इन दोनों कुड़ियों के बीच में जो है हमारा काफ़ी फासला रह गया है, आप देख सकते हैं, और इसमें हम अगली फसल को लगा सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। तो चलिए किसान भाइयों, आपने पहली फसल के बारे में जाना कि एक ही खेत में हमने पहली फसल को लगाया था। अब हम बताते हैं आपके लिए दूसरी फसल आपको किस तरीके से करना है। दूसरी फसल जो है उससे हमें ज़्यादा लाभ प्राप्त नहीं होता, लेकिन काफ़ी हद तक हमें दूसरी फसल से लाभ प्राप्त होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे फार्म में कहीं-कहीं लाही दिखाई दे रही है आपको। हम लाई जो है वो मेड़ पर लगा देते हैं। आप देख सकते हैं जो हमारा ये लाही का पेड़ है, ये हमने तो किसान भाइयों आप देख सकते हैं जो हमारा लाही का पेड़ ये है बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ कर रहा है। इसमें फरियां भी बहुत लंबी लंबी आई हैं। आप देखना चाहेंगे कि इस यह लाही हमने किस जगह पर लगाई है, तो हमने यह लाई जो है वो मेड़ पर लगाई है। आप गेहूं की जब खेती करते हैं तो लाही को भी लगा सकते हैं। जब आप गेहूं की खेती करते हैं तो आपको मेड़ डालना भी ज़रूरी रहता है। अगर आप अपने खेत में मेड़ नहीं डालते तो आप पानी की भराई सही तरीके से नहीं कर पाएंगे। तो क्यों ना आप अपने मेड़ों पर लाई को लगा दें, जिससे कि आपको अधिक मात्रा में लाभ प्राप्त हो सके। तो हमने इसी प्रकार अपने खेत में जितनी भी मेड़े डाली हैं सब पर लाई लगा दी है और लाई बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ कर रही है। इसमें काफ़ी अच्छी फूल हैं और हमने गोल्डी लाई को अपने खेत में बोया है और इसकी फली आप देख सकते हैं काफ़ी लंबी फली जो है अभी आई है। और ये जब लाई परिपक्व हो जाएगी तो इसमें अच्छी फली हो जाएंगी और दाना भी अच्छा निकलेगा। गोल्डी लाई की उत्पादन क्षमता अधिक होती है और अधिक समय तक अच्छी रहती है, इसमें किसी प्रकार का कोई रोग नहीं लगता। तो किसान भाइयों, अब हम चलते हैं अपनी तीसरी फसल की ओर, जो कि महत्वपूर्ण, अधिक महत्वपूर्ण यह फसल है। तो किसान भाइयों, जैसा कि हमने आपको पहली फसल में बताया था, गेहूं को कुड़ी के माध्यम से बोना और उस दोनों नालियों के बीच में खाली जगह को छोड़ देना। तो जो हमारी खाली जगह रह गई है, अब इस खाली जगह का उपयोग करने की बारी है, इसे हम किस प्रकार उपयोग करते हैं। तो चलिए किसान भाइयों, जो हमारी खाली जगह रह गई है, इसमें हम कुड़ी खींचने वाले यंत्र से कुड़ी खींचने के पश्चात जनवरी और फरवरी के महीने में मेंथा, जिसे हम साधारण भाषा में शिवाली का नाम दे देते हैं या शिवाली हम उसे कह सकते हैं, जिसका तेल कम से कम 1500 से 2000 के लमसम में बिक जाता है, जिससे हमारे एक बीघे में सात से आठ किलो तक का शिवाली का तेल निकल आता है हमारी शिवाली में। और हमारे तो किसान भाइयों, जो शिवाली जनवरी और फरवरी के महीने में गेहूं के खेत में रोपित की जाती है, वह चौमासे के मौसम में कट जाती है। जैसे ही आप अपनी शिवाली को खेत से काट लेते हैं, काटने के पश्चात मेंथा टैंकों में उसका तेल निकलवा लिया जाता है। गेहूं भाइयों, अगर आप अपने गेहूं के खेत में शिवाली करते हैं तो साठ सात से आठ किलो तेल की आपको प्राप्ति हो जाती है और पंद्रह से दो हज़ार के बीच में शिवाली का तेल जो है बिक जाता है। आप में हमने आपको बताया कि एक ही फार्म में गेहूं, लाई और मेंथा की खेती हम कैसे कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। तो चलिए किसान भाइयों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबा दें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले।